तालियों की गड़गड़ाहट है, लेकिन मसला टक्कर का है। कहते हैं कि धर्म से बड़ी राजनीति कुछ होती नहीं और राजनीति से बड़ा धर्म कुछ है नहीं। तो देश में ऐसे मुद्दे जो बार-बार धर्म को लेकर क्यों टकराने लगते हैं, कानून व्यवस्था का मसला हो या फिर संविधान के तहत आने वाली स्थितियों में राज्य और केंद्र का मसला हो, कई मुद्दों पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ bjp के राष्ट्रीय प्रवक्ता sambit patra जी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है sambit patra जी। aimim के अध्यक्ष और एक पहचान लिए हुए चेहरा asaduddin owaisi साहब भी हमारे दूसरे मेहमान हैं। owaisi साहब, आपका ही बहुत बहुत स्वागत है। sambit patra जी, lynching कानून व्यवस्था का मसला है या धर्म और आस्था से जुड़ा हुआ मसला है?
देखिए, अभी जिस प्रकार से lynching को लेकर debate भी हो रहा है और होना भी चाहिए, लोकतांत्रिक देश है, और जिस प्रकार से बार-बार पूछा जाता है, और मैंने टीवी में देखा कि not in my name, ये जो पूरा आंदोलन हुआ उसमें हिंदुस्तान के नाम को बदल कर रखा गया लिंचिस्तान, कि क्या हिंदुस्तान लिंचिस्तान बन गया है? मैं तीन दिन पहले मत्था टेकने गुरुद्वारे गया था और वहां एक शब्द मेरे कान में पड़ा। मुझे लगता है मुझे उस शब्द के साथ शुरू करना चाहिए, क्योंकि वो शब्द हिंदुस्तान के असली पहचान को, आपने धर्म की बात कही पुण्य जी, धर्म का मतलब होता है संस्कृत में धारयति इति धर्म, जो धारण करता है वही धर्म है। और हिंदुस्तान का धर्म क्या है? सबको लेकर चलना यह हिंदुस्तान का धर्म है। और यही उस शब्द में था। वो शब्द था, कोई बोले राम राम, कोई बोले राम राम, कोई खुदाई, कोई सिर्फ सैया, कोई अनाम। सदियों से भारतवर्ष के इस भूमि पे कोई राम कहता आया है, कोई खुदा कहता आया है, कोई अनाम कहता है और कोई सैया कहता है, और बांह पसार के हमने सबको एक किया है। यह हिंदुस्तान की भूमि है पुण्य जी, यह लिंचिस्तान नहीं है। और मैं हाथ जोड़कर कहूंगा कि अपने राजनैतिक उद्देश्यों के कारण इस महान भूमि को लिंचिस्तान के नाम से मत पुकारे। प्रधानमंत्री ने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार प्रत्येक घटना के लिए उन्होंने कहा है कि नहीं होना चाहिए। lynching कांग्रेस के समय में भी हुआ और आंकड़े मेरे पास हैं प्र-, प्रसून जी, मैं आंकड़े लेकर आया हूं, कितने उस समय हुए, कितने इस समय हुए, नहीं होने चाहिए थे, मगर छोटे राजनीतिक विजन के कारण इसे बिगाड़ कर देखा जाए, धर्म को जोड़ के इसको देखा जाए, यह उचित नहीं है।
चलिए, गजब का संयोग है, आंकड़े लेकर हम भी आए हैं, आज इससे भी टकराहट होगी। बहरहाल, कौन बना रहा है लिंचिस्तान, कौन है वो लोग? owaisi साहब,
नहीं मालूम, ये संपित एक्सपर्ट हैं, उनसे ही पूछ लीजिए आप, मुझे नहीं मालूम। मैं, मुझे फिक्र है हिंदुस्तान की। मुझे फिक्र इसलिए है क्योंकि जब से bjp की सरकार बनी है, इन्होंने सही कहा मज़हब सबका है, मगर bjp ये करती है कि मज़हब इनके लिए आइडियोलॉजी है।
मेरे लिए मजहब एक फेथ है और bjp अपनी आइडियोलॉजी को हम तमाम पर मुसल्लत करना चाहती है। bjp आइडियोलॉजी में बिलीव करती है और यही वजह है कि पिछले इंडिया टुडे लेटेस्ट संपित नहीं पड़े होंगे, वरना उसको लेकर आता अच्छा होता। लेटेस्ट इंडिया टुडे में लिखा गया है कि 36 लोगों की lynching से मौत हुई है, जिसमें से करीब 29 मुसलमान हैं। ये बात सही है कि वेस्ट बंगाल में भी हुआ, कर्नाटक में भी हुआ, मगर जहां जहां bjp की सरकार है वहीं पर क्यों हो रहा है? क्या इसमें आईएसआई इन्वॉल्व है? क्या इसमें लश्कर तैयबा इन्वॉल्व है? कौन इन्वॉल्व है इसमें? सरकार तो आपकी है। और जब तक आप इसको मैटर ऑफ फेथ बनाकर चलेंगे, प्राइम मिनिस्टर और सौ मर्तबा बोल ले, जमीन पर इसका कुछ असर होने वाला नहीं है, क्योंकि bjp उसको फेथ का मामला बनाकर चलती है और हम आइडियोलॉजी का मामला बनाकर चलती है। और इसीलिए bjp कल तक हमसे कहती थी कि माइनॉरिटी अपीजमेंट, तीन साल में bjp गौरक्षकों की अपीजमेंट कर रही है, bjp अपनी आइडियोलॉजी के मानने वालों की अपीजमेंट कर रही है, इसीलिए उनकी हिम्मतें बुलंद हो रही हैं। दो मिसाल देता हूं प्रसून जी। मोहसिन शेख को मारा गया जब bjp की सरकार बने गई पूना में। प्रोसिक्यूटर उज्जवल निकम कहते कि मैं नहीं केस लड़ूंगा, आप केस नहीं देते। रोहिणी सालियान टेररिज्म के केस में बोलते मुझ पर प्रेशर डाला गया। अखलाक का एक एक्यूज की मौत हो जाती है, अगर संपित की बात सही है तो फिर कल्चरल मिनिस्टर वहां पर क्यों जाते उसके पास, क्यों जाते एक्यूज के पास? ठीक है उसकी मौत हुई, जेल में हुई, आप वहां पर चले जाते। इंडिया टुडे की रिपोर्ट शायद मैं ए, एक एक मिनट, मुझे एक, मुझे एक आखिरी बात, इंडिया टुडे की रिपोर्ट में जो डेटा दिया गया है इसमें दिसंबर 9 करनाल में काउ विजिलेंटीज ने कुशनूर को गोली मार दिया गया, तो हरियाणा के सीएम ने कहा कि इनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस हम रिवोक कर देंगे।
नहीं owaisi साहब, ओके जी जी, जी,
यह आपकी रिपोर्ट है, मेरी रिपोर्ट नहीं है। अब इसको भी एंटी नेशनल कह देंगे। अब तो यही मैं कह रहा हूं कि जब तक bjp इस मुल्क में अपने फेथ को आइडियोलॉजी बनाकर गवर्नेंस करेगी, इस तरह के वाकयात होते रहेंगे।
ओके owaisi साहब और sambit patra जी, हमें लगा था कि शायद पहले ही राउंड में आप दोनों आएंगे इस बात को लेकर कि इस देश के भीतर एक संविधान है। आपने उसको धर्म के जरिए अपने तरीके से देखने की कोशिश की, आपने उसके विचारधारा को ले आया। इस देश में एक संविधान है और मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति भी आने वाले संविधान की ही शपथ लेंगे। आपने भी संविधान की ही शपथ ली है। आप दोनों ने पहले राउंड में एक वाक्य ये नहीं बोला कि ये कानून व्यवस्था का मसला है, संविधान इसकी इजाजत नहीं देता है। आपने संयोग से राजनीतिक टर्न लिया और bjp से जोड़ दिया और आपने संयोग से आस्था का लिया। एक मिनट, हमारा सवाल अब owaisi साहब आपसे है। जो आंकड़े हैं वो हम लेकर भी बैठे हैं और संयोग ऐसा है कि सुप्रीम कोर्ट में आज बहस भी हुई। सुप्रीम कोर्ट ने सात राज्यों को नोटिस दिया है। सात राज्यों में राजस्थान है, उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, झारखंड है, महाराष्ट्र है और एक कर्नाटक है जहां कांग्रेस शासित राज्य है। चार हफ्तों में जवाब भी मांगा है।
सेंटर ने जिरह करते हुए कहा हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारा सवाल यह है, इस देश में संविधान चलता है या राजनीतिक दलों की अपनी मनमर्जी चलती है? चलता क्या है?
नाम को तो संविधान जरूर है, मगर ग्राउंड पर उस पर कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं होता। रू, रू, संविधान मायने रखना चाहिए।
संविधान मायने नहीं रखता है,
अगर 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 मैं ओथ लिया हूं कॉन्स्टिट्यूशन पर, चाहे मैं लिया हूं या कोई चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर लिया हो, जिम्मेदार जिम्मेदारी उन सरकारों की है कि वो उसमें नाकाम साबित हो रहे हैं, वो उन अपीजमेंट कर रहे हैं वहां पर।
नहीं रखता है, नहीं है, ओके ठीक है। संविधान मायने नहीं रख रहा है सत्ता चलाते वक्त। sambit patra जी बहुत सीधे तौर पर आइए, हमको लगता है bjp आस्था, हम नाम लेना शुरू करें तो जो नाम सुप्रीम कोर्ट में उसे बजरंग दल का नाम था, गौरक्षक समिति था, विश्व हिंदू परिषद था, हम इसके ग्लैमराइजेशन में नहीं जा रहे। हमारा यह कहना है एक भी व्यक्ति अगर बीच सड़क पर भीड़ तंत्र से मारा जाता है, जिम्मेदारी किसकी है?
बिल्कुल सही बात है, मैं इसका उत्तर दूंगा, मगर कुछ प्रश्न अभी आदरणीय owaisi जी ने उठाया है। संविधान के विषय में आपने पूछा कि हमने संविधान की बात क्यों नहीं की, और owaisi जी ने कहा संविधान तो है मगर जमीन पे संविधान उतर नहीं रहा है।
बिल्कुल।
मैं आपको एक उदाहरण देता हूं और owaisi जी आप ही को जोड़कर उदाहरण देता हूं। जब संविधान के अनुसार ही सुप्रीम कोर्ट ने, उससे नीचे के हाई कोर्ट ने, उससे के उससे नीचे लोअर कोर्ट ने, सभी ने मिलकर याकूब मेमन को फांसी दिया, तो owaisi जी मैं बाइज्जत कह रहा हूं कि आप वो व्यक्ति हैं जो कह रहे थे संविधान नहीं उतर रहा है। Yakub Memon was hanged because he was a Muslim. Yakub Memon को फांसी इसलिए दी गई क्योंकि वो मुसलमान है। अरे मैं संविधान को धारण नहीं कर रहा हूं, चलिए आपका यह आक्षेप हो सकता है क्योंकि मैं राजनीतिक दल का व्यक्ति हूं, मगर सुप्रीम कोर्ट भी संविधान को बचा नहीं पा रही है और याकूब मेमन को फांसी पे चढ़ा दे रही है। किसकी विचारधारा में खोट है आप खुद तय करें। दूसरी बात, आपने कहा क्रिमिनल लोगों को रिवोक कर देती है ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार। देखिए आप बड़े हैं, मैं हमेशा कहता हूं आप सांसद हैं, आप एक जाना पहचाना चेहरा हैं, मगर मैं छोटा ही सही मगर भारत का नागरिक हूं। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आप वो सांसद हैं जिन्होंने चंद दिन पहले हैदराबाद में जब सात लोगों को गिरफ्तार किया गया, आईएसआईएस को वो समर्थन कर रहे थे, आप बाहर आके कहे कि मैं उनका समर्थन करता हूं और उनके लिए मैं लीगल एड दूंगा। कहां गया वो संविधान? देखिए, धर्म के आधार पर संविधान को देखने का प्रयास करना ये भारत को बांटने की चेष्टा है और मैं बार-बार सीना ठोक के इस सच्चाई को रखूंगा। तीसरी बात, आपने कहा रोहिणी सालियान, उनके ऊपर प्रेशर डाला गया। भाई साहब, इस देश का आलम अपीजमेंट, अपीजमेंट शब्द भी इन्होंने कहा था। भाई साहब, इस देश में अपीजमेंट का आलम यह है कि चुनाव के कारण, वोट पाने के कारण, हिंदू आतंकवादी शब्द गढ़ने के कारण, रोहिणी सालियान का विषय है ना, समझौता ब्लास्ट में पाकिस्तान, अमेरिका, यूनाइटेड नेशन सब कह रहे हैं कि समझौता ब्लास्ट में पाकिस्तान का हाथ है, मगर ये भारत के जयचंद जो बैठे हैं चंद वोट पाने के लिए हिंदुओं को आतंकवादी सिद्ध करने में लगे हुए हैं। आप बताइए संविधान कहां चला गया? और अंत में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, जो आपका प्रश्न था, जिम्मेदार हम सब हैं अगर एक भी व्यक्ति कहीं मरता है। हम सबको, चाहे विपक्ष में है चाहे सत्ता में है, हम सबको मिलकर किसी व्यक्ति को सड़क के बीच में मरने नहीं देना चाहिए। अपील करते हैं आपके चैनल के माध्यम से भी, अगर गोरक्षा के नाम पे कोई क्रिमिनलिटी कर रहा है तो प्रधानमंत्री की बात को माने। गांधी और विनोबा भावे से बड़ा गोरक्षक इस विश्व में कोई नहीं था। उस प्रकार से गाय माता की रक्षा की जाए, न कि किसी के जान को लेकर।
महात्मा गांधी ने क्या कहा था गौरक्षा के लिए?
मैं बता देता
मैं इनका जवाब दूं।
एक मिनट, हमें एक मिनट,
हूं महात्मा गांधी ने क्या कहा था, मैं बिल्कुल शब्दशः बता दूं। महात्मा गांधी ने गोरक्षा के लिए कहा था कि मैं गौ माता के प्रोटेक्शन के लिए, गौ माता की रक्षा के लिए अपने स्वराज के स्वप्न को छोड़ने के लिए तैयार हूं। मुझे अगर स्वतंत्रता भी नहीं मिलेगी तो कोई बात नहीं, मगर एक गाय कहीं मर जाएगी ये महात्मा गांधी से बर्दाश्त नहीं।
ओके, हमें लगता है थोड़ा सा आपने उलट दिया।
नहीं नहीं, मैं पढ़ भी दूंगा, आप अभी गूगल करिए निकल जाएगा।
यंग इंडिया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं नहीं, हम लोग तो नेशनल मीडिया में हैं और लाइव हैं और चीज़ें पूरी दुनिया सुन रही है, देख रही है, रेफरेंस में जा सकती है। महात्मा गांधी का कहना था कि गौ रक्षा के लिए किसी की जान मत लीजिए, आप अपनी जान दे दीजिए।
वो तो मैं खुद ही कह रहा हूं।
नहीं, इसमें स्वराज वाला मसला नहीं था, अपनी जान देने का जिक्र किया था, पहली बात। दूसरी बात, आप महीन राजनीति ना कीजिए। आपने सारी चीजों को फिर से जो रेफरेंसेस के साथ आप आए, आपने धर्म के साथ जोड़ दिया। आप जब रेफरेंस दे रहे हैं तो सेलेक्टिव हो जाते हैं आप लोग। उन्नीस सौ चौरासी में इस देश में जिस तरीके से दिल्ली में मैसेकर हुआ, संविधान ताक पे रखा गया था।
बिल्कुल।
उन्नीस सौ बानवे में जब बाबरी मस्जिद को लेकर हुआ, हिंदुस्तान को संविधान में ताक पर रखा गया था। दो हज़ार दो में गुजरात में जो हुआ, हिंदुस्तान को ताक पर रखा गया था। आप सेलेक्टिव होकर चीजों को अगर रखेंगे तो उसका मतलब यह होगा आप अपनी महीन राजनीति करेंगे, वो अपनी महीन राजनीति करेंगे। हम इस पे आ रहे हैं। जिन अब मसला owaisi साहब एक कदम और आगे बढ़ाइए, जवाब दीजिए जी।
नहीं, मैं मैं आधे मिनट में इनका जवाब दे देता हूं, आधे मिनट में। पहले उन्होंने याकूब मेमन की बात कही। याकूब मेमन का मैं फिर से कह रहा हूं, संपित को शायद सेलेक्टिव एमनीसिया हो चुका है। मैंने यह कहा था कि मर्सी पिटीशन वो पॉलिटिसाइज हो चुका है। बुल्लर, सुप्रीम कोर्ट ने कहा फांसी दो, आप अकाली दल के साथ सरकार में थे, सरकार में पावर एंजॉय करे, अकाली दल के चेयरमैन जाके प्रणब मुखर्जी से मिलते, जो प्रेसिडेंट थे उस वक्त, कि मर्सी कर दीजिए, मत दीजिए फांसी, आप सरकार में थे। तमिलनाडु के असेंबली रेजोल्यूशन पास किया कि राजीव गांधी के कातिलों को फांसी नहीं दी जाए, आप के पास आ गए, आप खामोश हो गए। कौन, आपने कहा कि आईसिस के जो मुलजिमीन जो पकड़े गए उनको मैंने लीगल हेल्प दिया, क्या संविधान में कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है कि उसको मिलना? क्या हमने अजमल कसब को वकील नहीं दिया? क्या दुनिया के सामने हम नहीं बता कि इंसाफ करेंगे? और अगर कोर्ट उनको सजा देती है तो बिल्कुल मिलना चाहिए। मेरी लड़ाई कॉन्स्टिट्यूशन में है। यहां पर मामला यह है कि संपित का मामला यह कि फेथ एज एन आइडियोलॉजी, हमने कह दिया यह गलत है तो गलत है।
आप जो बोल रहे हैं वो सही नहीं है। तो ये जो majoritarian form of democracy BJP implement कर रही है, यही उस मुल्क के लिए खतरनाक है। जब majoritarian form of democracy implement rule of law के मायने नहीं रहेंगे। इसीलिए पूरी सोसाइटी में अब क्या हो रहा है, lynching हो रही है।
आप भी जब चूज करते हैं, किसी रेफरेंस को देते हैं, तो उसमें सिर्फ वही नाम निकल के क्यों आते हैं जिससे लगता है कि दूसरी तरफ bjp खड़ी है तो वह उन नामों को जिक्र करे, याकूब मेमन का जिक्र करेगी, आप इधर कुछ
नहीं, आपने तो पूरे एग्जाम्पल दे दिए, इसलिए मैंने उस पर इजाफा किया। आपने दिल्ली की मिसाल दे दी, आपने गुजरात की मिसाल दे दी, आपने बाबरी मस्जिद की मिसाल दे दी, तो मैंने उसको सप्लीमेंट किया हूं और इनके सवाल का जवाब दे रहा हूं। अगर किसी एक्यूज को वकील मिलता है तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के लिए क्या राजनाथ सिंह जाके नहीं मिले थे मनमोहन सिंह से? मिले थे ना, जेल
आप हम
आधा सेकेंड
में थी।
हमने इसको जरा जोड़ दीजिएगा। आपने जिक्र किया कि एक भी व्यक्ति मरता है तो हम सबकी जिम्मेदारी है। संविधान के अनुसार इस देश में कानून का राज है। कानून की रक्षा के लिए ही जनता अपने वोट देती है और नुमाइंदों को चुनती है और सरकार भेजती है। जब आप ये कह देते हैं कि हम सब जिम्मेदार हैं तो लगता ऐसा है कि हर कोई या तो प्राइम मिनिस्टर है या हर कोई मुख्यमंत्री और हर कोई सिस्टम चला सकता है। यकीनन जो आपको सुविधा है वो दूसरे को नहीं है सुविधा, तो जिम्मेदारी स्टेट को लेनी होगी।
मैं इसका उत्तर दूं।
क्यों बचती है स्टेट?
देखिए, पहली बात है, मैं साहब का जरा कुछ उत्तर भी दे दूं, जरा प्रश्न जो उठाया गया। पहला प्रश्न आपने बुल्लर का उठाया, याद रखिए बुल्लर जब पूरा सुप्रीम कोर्ट में बुल्लर का केस गया, भारतीय जनता पार्टी ने नहीं कहा था इनको फांसी मत दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा मेंटल इंस्टेबिलिटी है, पागलपन है, इसलिए बहुत लेट हो चुका है फांसी देने में, इसलिए फांसी मत दीजिए। लेट किसने?
नहीं, सुप्रीम कोर्ट झूठ बोल रही है, सुप्रीम कोर्ट झूठ बोल रहे हैं।
सर सुन लीजिए, मैं मैं सुप्रीम कोर्ट झूठ सुप्रीम कोर्ट झूठ बोल रही है, मैं नहीं जानता हूं भैया।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा फांसी दो, ये अकाली दल ने जाकर कहा था, झूठ बोल रहे हैं आप, कंटेम्प्ट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट का।
सर सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं आप आप अभी सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट निकाल के पढ़िए।
आ, मैं पढ़ के आया हूं, मैं मैं पढ़ के आया हूं, मैं पढ़ के आया हूं, मैं आपको इंटरनेट आपको मैं आप वो भिजा दूंगा।
मैं तै, बिना तैयारी के कभी नहीं आता हूं। सुन, मैं आपके बीच में बिल्कुल नहीं हूं सर, थोड़ा टॉलरेंट, थोड़ा टॉलरेंट हो जाइए, थोड़ा सहिष्णु हो जाए हम एक दूसरे के प्रति।
गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, नहीं झूठ बोल रहे हैं आप भुल्लर के बारे में।
आप झूठ बोल रहे हैं तो आप मेरा प्रिविलेज मोशन लाइएगा, अभी रुक जाइए। नंबर एक, नहीं आप लाइए, जनता है साहब, जनता के बीच में लाइए ना।
प्रिविलेज मोशन यहां नहीं ला सकते आप, अवाम के सामने झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं।
अरे आप अभी रिसर्च करिए साहब, सुन लीजिए, मैं बोल लूं, पूरा बोला भी नहीं हूं, सुन लीजिए, ऐसे नहीं हो पाएगा।
भुल्लर के बारे में, भुल्लर के बारे में शिरोमणि अकाली दल के प्रकाश सिंह बादल ने जाकर प्रणब मुखर्जी से कहा था कि यह पागल हो चुका है, यह पागल हो चुका है।
देखिए, सहिष्णुता का पाठ पढ़ाने वाले सुनने को तैयार नहीं है। ये बताइए, सहिष्णुता के पाठ सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए, सुन तो
कोर्ट कोर्ट में कहा, कोर्ट तो कहा फांसी दो,
एक मिनट, हमको भी पता है, इसलिए हमको चाह रहे थे कि पूरा बोल दें फिर हम लोग काउंटर करें।
लीजिए, मैं पूरा बोल लूं उसके बाद आप लोग काउंटर जरूर करिएगा, मैं बिना तैयारी नहीं आता हूं प्रसन्न जी। बिल्कुल सही बात, कोर्ट ने कहा था फांसी होनी चाहिए, फांसी क्यों नहीं हुई?
अब बदल गए, अभी बदल गए आधे मिनट में।
अरे सुन तो लीजिए, मैं पूरा तो कर, सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए,
एक
अरे पहले तो कहा था नहीं कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, अब कह रहे हैं अब हो गया।
अरे सुन लीजिए, अरे आपको पढ़ के नहीं आते हैं कोर्ट,
एक मिनट, एक मिनट,
अरे ये क्या बात है, ये यही तो परेशानी है।
अरे आप कोर्ट ही ने कहा फांसी नहीं हो सकती है क्योंकि मेंटल इंस्टेबिलिटी हो गई है, क्योंकि आप लोगों ने फांसी नहीं दी इतने वर्षों तक।
एक ही सांस में दो बात कैसे हो सकते, एक ही सांस में दो बात हो गई।
क्यों आप तो कांग्रेस के साथ सरकार में थे, क्यों नहीं दिया, क्यों नहीं दिया, क्यों नहीं दिया?
अरे छोड़िए ना कांग्रेस को, कब तक आप रेयर व्यू में देखेंगे? अरे आप सामने देखिए।
देखिए owaisi साहब जब जीत नहीं सकते हैं तो बीच में
अरे आपकी तो आपकी तो
नहीं
रोकिए मत,
रैम्बो और
नहीं, हमें
आप तर,
जेम्स बॉन्ड की सरकार है,
owaisi साहब एक मिनट
तर्कों में
आप क्यों
जवाब लेते हैं,
जीतिए,
नहीं कर पा रहे?
जवाब।
जवाब लेते हुए चलते हैं।
तर्कों में जीतिए, ऐसे नहीं।
चलिए कल कल दे दीजिए उस बुल्लर को, बुल्लर को कल दे दीजिए, राजीव गांधी खातरों को कल दे दीजिए।
तो आप सुन, रुक जाइए, रुक, मैं, मैं दे दे रहे दे रहे अब अब शांत हो जाइए, मैं दे, दे रहा हूं, दे रहा हूं, दे रहा हूं, अभी दे रहा हूं, अभी दे रहा हूं, अभी दे रहा हूं, रुक, दे रहा हूं, लाओ लाओ लाओ, देना है, लाओ लाओ लाओ, अभी दे रहा हूं।
चलिए मैं चैलेंज कर रहा हूं, दे दीजिए, दे दीजिए। आप, आप बोलिए देंगे, आप, आप दे दीजिए, दे दीजिए। आप सरकार से आकर कहिए कि दे देंगे।
देखिए, फांसी अगर भुल्लर को दी गई, दसियों वर्ष तक वो फांसी की सजा क्यों नहीं कार्यरत हुई? कांग्रेस की सरकार थी, ये कोएलिशन में थे, पूछिए। जब नहीं हो पाई तो उसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा मेंटल इंस्टेबिलिटी है, अब नहीं दिया जा सकता, नहीं दिया गया।
नहीं कहा, नहीं कहा।
देखिए, आप जिस प्रकार की राजनीति कर रहे हैं, अभी आप हवाला दे रहे थे कि कॉन्स्टिट्यूशन का पालन होना चाहिए। मैं बोलता हूं आप अपने आर्काइव से वो बाइट सुन लीजिए।
अच्छा, आप जब पार्टी जब आपने चूज किया, एक मिनट, आज सुप्रीम कोर्ट के सामने अकाली दल गया था या नहीं गया था, आपको जानकारी है?
साहब गया होगा, मैं अकाली दल का प्रवक्ता नहीं हूं, bjp नहीं गई थी, मैं एकदम सीना ठोक के बोल सकता हूं
ओके, नहीं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं। नहीं नहीं, आपने कांग्रेस का जिक्र किया, अकाली का जिक्र क्यों नहीं किया?
कि देखिए मैं देखिए मैंने इनका जिक्र किया, मैं कहा कांग्रेस के साथ थे, ये वैसा रख सकते थे।
नहीं जानकारी है। लीजिए मजा, अब आप जोड़ रहे हैं।
मैं मैं भुल्लर के साथ नहीं हूं, हमारी पार्टी भुल्लर के साथ नहीं है, ना तो याकूब मेमन के साथ है, ना किसी आतंकवादी के साथ है।
सुप
मुझे ये एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है।
हमें लगता है जनता को पूरा रेफरेंस पता चलना चाहिए संबित जी।
लोग जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आतंकवादियों का, आईएसआईएस का, बुरहान वानी का समर्थन किसी भी कीमत पर करती नहीं है।
नहीं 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 संबित जी, कांग्रेस की पहल, अकालियों की पहल, हमको लगता है खुले तौर पे आना चाहिए।
नहीं नहीं, देखिए मैं, मैं, मैं तो आपको सिर्फ इतना पूछ रहा हूं, अकाली हमारे साथ थे, हैं, इसमें कोई हमें शर्म नहीं है, अच्छी बात है।
भाई अकाली आपके साथ है तो क्या हुआ? जी जी
मेरा सिर्फ इतना पूछना था कि कांग्रेस की सरकार ने फांसी नहीं दिया, आप मुझसे पूछेंगे तो मैं क्या जवाब दूंगा इसका? आप मुझसे मत पूछिए, कांग्रेस के प्रवक्ता से पूछिएगा, साहब से पूछिएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने बाद में मेंटल इंस्टेबिलिटी के क्लॉज पर उस पर रोक लगाई क्योंकि समय लैप्स कर गया था। खैर, भुल्लर पे अभी debate नहीं हो रहा है।
नहीं है, हाँ, मौजूदा वक्त में।
आपने कौन आपने कॉन्स्टिट्यूशन, आपसे निवेदन करता हूं, सविनय निवेदन कि आप अपने आर्काइव से साहब का ही वो बाइट निकालिए। जब triple talaq पे इस देश में कानून बनाने की बात हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रही थी, साहब ने ही एक स्पीच में कहा था, क्या कहा था owaisi जी ने? उन्होंने कहा था किसी मैं कैसे शादी करूंगा ये सुप्रीम कोर्ट और कोई तय करेगा, मैं अपनी मर्जी से अपना कानून फॉलो करूंगा। अरे अगर देश का सुप्रीम कोर्ट कुछ तय करेगा, देश के कानून में कोई संशोधन होगा, तो आप अपनी मर्जी से शरिया लॉ कैसे चला देंगे? आपने खुद ये कहा था। दूसरी बात, आपने अभी मेजोरिटेरियन डेमोक्रेसी की बात की कि भीड़ तंत्र और ये हिंदू समाज majoritarian democracy Bharatiya Janata party के माध्यम से ला रही है। साहब, आप ही के भाई asaduddin owaisi ने कहा पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दो, फिर हिंदुओं का हम क्या हश्र करेंगे वो हिंदू देखते रह जाएंगे। This is called as barbaric majoritarian mentality of parties like you. आप लोगों की पार्टी जिस प्रकार से मुसलमानों के वोट के लिए पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटाने की बात कर रही थी, today you have lost all the moral rights कि आप मुझ पे सवाल करें। तीसरी बात, आपने यह कहा था कि सारे जो सरकार हैं, जो भारतीय जनता पार्टी रूल्ड सरकार है, उनमें इस प्रकार की उन्माद हो रही है और इसलिए हम लोग जिम्मेदार हैं। देखिए, सरकार हमारी अगर है तो स्वाभाविक रूप से जवाब हम ही देंगे। मैं अभी कांग्रेस पार्टी का और आप लोगों का एक निकला था, कुछ डोसियर निकला था कि क्या-क्या विषय उठाना है, उसमें नंबर वन पे लिखा था कि अखलाक से जुनैद तक।
इन विषयों को उठा के पार्लियामेंट में डिसरप्शन करना है। पहला वर्ड ही अखलाक था। अखलाक जहां भी है मैं उसे नमस्कार करता हूं। इस प्रकार संसार से नहीं जाना चाहिए था, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, इंसान है। अखलाक 2015 में सितंबर में गया। अखलाक जब गया तो उस समय समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में थी। एक दिन साहब ने या किसी ने भी समाजवादी पार्टी को कटघरे में नहीं खड़ा किया। अरे संघ वहां कैसे, कैसे आ गया? उत्तर प्रदेश में 2015 में समाजवादी पार्टी की सरकार थी।
नहीं, इतने आप रेफरेंस में जब चले गए, आप जिन बातों का जिक्र कर, ओके, नहीं नहीं, ओके, कश्मीर को लेकर, पाकिस्तान को लेकर, चीन को लेकर, जीएसटी को लेकर, जमीन भूमि अधिग्रहण को लेकर, आपकी पार्टी के उन नेताओं ने जो सरकार में बैठे हैं, उन्होंने सत्ता में आने से पहले क्या कहा, क्या ये बजाया जाए, दिखाया जाए, दिखाना चाहिए, कोई कुछ नहीं।
रेफरेंस में सच्चाई रखने के लिए रेफरेंस में जाना पड़ता है साहब। नहीं, बिल्कुल दिखाइए, कौन सा छोड़ रहे हैं?
किस तरीके से 36 के आंकड़े के हिसाब से आप लोग पलट गए। देखिए, हिंदुस्तान की राजनीति में सत्ता में आने के लिए जनता को बेवकूफ बना के आप इमोशनल से खेलते रहे हैं। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, वो कभी भी कुछ कहती है और बाद में बदल जाती है।
मैं, मैं इस बात, मैं इस बात को, मैं देख ना, मैं इस बात को नहीं मानता हूं।
ये पूरे देश नहीं, संबित जी आपने बड़ा लंबा वक्त लिया, हमें लगता है हम उसका जवाब इनसे लेना भी चाहेंगे, क्योंकि जो सत्ता में नहीं है owaisi जी, हमको लगता है इस रेफरेंस में मत जाइए, इनका जवाब दीजिए नहीं दीजिए, हमें इसके लिए मैटर।
मैं, मैं बताइए,
मौजूदा वक्त का बड़ा सवाल यह है, जो आंकड़े हम लोग के सामने आए हैं 2010 से 2017 के lynching के लेके, हो सकता है कि इससे पहले भी हुए जब मोदी जी सत्ता में नहीं आए हों, लेकिन जो आंकड़े सुप्रीम कोर्ट में रखे गए उसमें जो जानकारी दी गई उसमें इस बात का जिक्र है कि 97% lynching जो है बीते तीन बरस में 2014 के बाद से हुई है। जो अलग-अलग राज्यों को नोटिस दिया गया है, उस राज्यों को नोटिस 6 अप्रैल को फर्स्ट टाइम दिया गया था, उसमें सिर्फ सिर्फ दो राज्यों ने जवाब दिया। उनसे पूछा गया आपके यहाँ कानून काम करता है कि नहीं करता है, क्या करता है। इस पर एक जवाब और आया, इस पर बड़ा महत्वपूर्ण इसलिए यह मायने रखता है क्योंकि बताया गया गुजरात एनिमल प्रिवेंशन एक्ट 1954 सेक्शन 12, इसके तहत आप बचा लेते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में इस बात का जिक्र हुआ। महाराष्ट्र एनिमल प्रिवेंशन एक्ट 1976 सेक्शन 13, इसके तहत उन लोगों को बचा लेते हैं। Section 15 Karnataka protection of cow slaughter cattle preservation act 1964, इसके तहत आप बचा लेते हैं। एक सवाल उठा, क्या इन चीजों को भी अब हटा दें, इस एक्ट को भी हटा दें, क्योंकि हमारे यहां जो कानून काम कर रहा है, राज्य जिसको ढाल बनाता है वो कानून के जरिए राज्य उनको रख देता है, लेकिन एक प्राइवेट ब्रिगेड क्यों है? यह बहस आज होने लगी सुप्रीम कोर्ट में। यहां तक मामला आ गया, एक प्राइवेट ब्रिगेड कहां से आ जाती है, प्राइवेट आर्मी कहां से आ जाती है, एक खास कलर कैसे आ जाता है? ये सारे सवाल सुप्रीम कोर्ट में अगर उठ रहे हैं तो हमें लग रहा है कि हम लोग के सामने चैलेंजेस कहीं ज्यादा सीरियस हैं। अब यहां पर आइए, जितने लोग मरे, जिम्मेदारी किसी की है या नहीं है?
और ओके, अगर सरकार का मतलब क्या है?
सरकार की जिम्मेदारी है। क्यों सरकार की जिम्मेदारी है? आप ने, ने, ए, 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 एक मिनट,
सेंट्रल सॉलिसिटर जनरल ने बहुत साफ कहा हम नहीं जिम्मेदारी लेंगे, स्टेट की जिम्मेदारी है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो हाथ धोने के बराबर है ना, ये तो प्राइम मिनिस्टर ने भी कह दिया।
ओके,
मैं ये कह रहा हूं कि इनका आइडियोलॉजिकल कनेक्शन किससे है? क्या मार्च अप्रैल में क्या आरएसएस सरसंघचालक ने नहीं कहा था गाय के बारे में? नहीं कहा था? क्या स्पीच दी थी बताइए? क्या narendra modi ने इलेक्शन के दौरान नहीं कहा था कि पिंक रेवोल्यूशन? क्या इसका असर उन पर नहीं होता आज? क्या झारखंड में अलीमुद्दीन अंसारी को मारने वाला bjp का इंपॉर्टेंट लीडर नहीं है? बताइए कौन है? इतने वाकयात सर,
कार्रवाई क्या होनी चाहिए? हम ब्रेक के बाद चूंकि जनता को भी जोड़ेंगे साथ में, उनके सवाल भी लेंगे। हमारा सवाल सिर्फ इतना है, सेंटर कह रहा है कानून व्यवस्था स्टेट का मसला है, स्टेट से सुप्रीम कोर्ट नोटिस देके जवाब मांगना चाह रहा है, पहले जवाब के बाद जो जवाब आया सुप्रीम कोर्ट सेटिस्फाई नहीं, रास्ता कहां जा रहा है? ये
रास्ता एक ही है, जब तक bjp फेथ को आइडियोलॉजी की नजर से देखेगी और bjp जब तक गाय को इंसान से ज्यादा अहमियत देगी, ये वाकयात होते रहेंगे, ये खत्म नहीं होंगे। आप
राजनीति सत्ता के लिए है या राजनीति सेवा के लिए है?
राजनीति इंसाफ के लिए है। राजनीति जो कर, राजनीति अगर चाहे जो करा, ये नहीं देखना चाहिए कि मुसलमान है हिंदू है।
राजनीति सत्ता अगर आपको नहीं,
आप राजनीति इसलिए कर रहे हैं कि आपके जो हिंदुत्व की आइडियोलॉजी है उसको मजबूत किया जाए। आप तो ना, ना तो प्लुरलिज्म और डाइवर्सिटी की आप बात कभी करते हैं, इसीलिए 90% पूरे वाकयात bjp रूल सरकार में होती हैं। और हद तो यह हो गई कि गोवा के चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि अगर बीफ नहीं मिलेगा तो मैं इंपोर्ट कर लूंगा। कहां से इंपोर्ट करेंगे भैया?
मैं इसका उत्तर देता हूं।
इंपोर्ट करेंगे?
lynching को लेकर टक्कर बहुत जबरदस्त है, अयोध्या का मसला भी उसके साथ खड़ा है, लेकिन हमको लगता है इतनी बड़ी तादाद में लोग बैठे हुए हैं। सवाल क्या है आपका?
हमारा सवाल है सर, अगर ये owaisi जी मतलब इतने बड़े राष्ट्र नेता हैं तो योगी आदित्यनाथ जी के सामने क्यों नहीं लड़ लेते हैं?
उनसे चुनाव क्यों नहीं लड़ लेते हैं?
हाँ।
ओके, क्या सवाल है आपका?
owaisi से सवाल ये था, आपने अभी तक इतनी बातें करी, कभी भी आपने कश्मीर में जो lynching हुई उसका आपने जिक्र तक नहीं किया।
हाँ,
मेरा ये सवाल ये है, क्या कश्मीरी पंडित को हथियार रखने की इजाज़त है क्योंकि वो वहाँ पे माइनॉरिटी हैं? क्या और जगह जो मुसलमान माइनॉरिटी है क्या उन्हें हथियार रखने की इजाज़त है?
ओके
ये तो बहुत,
मेरा नाम अब्दुल समी है, मैं भी हिंदुस्तान में ही रहता हूँ और हिंदुओं के बीच में रहता हूँ। हिंदू मेरे दोस्त हैं, मेरे साथी हैं। भेदभाव क्यों हो रहा है और भेदभाव की राजनीति क्यों कर रहे हैं?
ओके,
आप जैसे लोग क्यों भेदभाव की राजनीति करना चाह रहे हैं?
sambit Patra जी, ये जो सवाल है हमें लगता है कि ये उस मर्म को छूता है जिस मर्म से हमने शुरुआत की थी। आपकी राजनीति हो, owaisi जी की राजनीति हो, कांग्रेस की राजनीति, किसी भी 40 पॉलिटिकल पार्टीज इस देश के भीतर है, किसी की राजनीति हो, लेकिन जनता के भीतर मौजूदा वक्त में एक सवाल तो है, उसे कुछ डर भी लग रहा है, कुछ सहमा हुआ भी है, कुछ को लगता है कुछ एक्स्ट्रा पावर हमारे पास आ गया है। इन सवालों के बीच लग रहा है कानून व्यवस्था कहीं गायब तो नहीं हो रही है, एक डर और खौफ स्थिति आई है, क्या इनकार है इस?
मैं इसका आपको बड़ा तफसील एक उत्तर देता हूं क्योंकि एक बड़ा प्रश्न आपने रखा है।
जी जी,
नंबर एक, देखिए पुण्य जी, बुरा मत मानिएगा, ये राजनीति है। राजनीति में बहुत वर्षों तक कांग्रेस ने सत्ता का भोग किया है।
जी।
जब सत्ता से बाहर हो जाती है, जल बिन मछली वाली हालत होती है। इस ऐसे में बहुत सारे विषयों को षड्यंत्रकारी रूप में रखने का प्रयास होता है और राजनीति है, होगा भी।
lynching कांग्रेस करा रही है?
मैं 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 इसको बता, उदाहरण देके साहब, आप, मैं, मैं आपको, आपको उदाहरण देके समझाऊंगा, आप समझेंगे जरूर।
नहीं, बहुत साफ तौर पे, मतलब आप संकेत में मत बोलिए ना। जी।
आप याद करिए, दिल्ली में चुनाव हो रहा था, एक ऐसा विमर्श बनाया गया कि तमाम क्रिश्चियंस के ऊपर अटैक शुरू हो गया है। मोदी जी ने कहा है सब चर्च जला दो, चर्च तोड़ दो। यहां तक हो गया कि ओबामा जी को बोलना पड़ा कि ये क्या हो रहा है। चुनाव खत्म हो गए, वो चर्च भी अपनी जगह ठीक है और सब क्रिश्चियन सेफ हो गए। आप याद करिए, एक 75 साल की नन थी कलकत्ता के नादिया जिला में, जिनका रेप हो गया था। owaisi साहब से इंक्लूड करके तमाम लोग सड़कों पे उतरे और कहे देखिए हिंदू और आरएसएस के लोगों ने, bjp के लोगों ने रेप किया है। चार दिन बाद पुलिस ने पकड़ा, चार मुसलमान बांग्लादेशियों ने रेप किया था, सब अपने अपने घर में घुस गए। वो प्लेकार्ड वैकार्ड फाड़ के सब डस्टबिन में फेंक दिया और सब घर में घुस गए। वो कोई वो उसको सब पूरा गायब हो गया। वो कौन क्या क्या, अरे अच्छा रेप अच्छा नहीं है, हम लोग उस पर बोलेंगे नहीं, सब लिखना बंद हो गया। आप याद करिए, एक, एक ब्रेकिंग न्यूज आया था, हम लोग बैठे थे, अचानक आया कि एक महिला है बंबई में, उसने कहा कि मैं मुसलमान हूं और मुझे मोदी जी के राज में घर किराए पे नहीं मिल रहा है। तो पूरा हर जगह debate हो गया, अरे मोदी जी के राज में मुसलमानों को घर किराए पे नहीं मिल रहा है। दो दिन बाद मालूम पड़ा ये तो विषय कुछ और था, वो न्यूज भी गायब हो गया। देखिए owaisi साहब, मैं आपको बता रहा हूं, आप कह रहे हैं कि हम आइडियोलॉजी की वार लड़ रहे हैं, आरएसएस यहां पर हिंदू मेजोरिटेरियन फिलॉसफी थोप रहा है। बंधुओं आप बैठे हैं, आपको साक्षी नाक्षी हाजिर करके बता रहा हूं, संघ 1925 में बना, 1925 से आज तक लगभग इक्यानबे वर्ष हो गया है, 100 वर्ष अब हो जाएंगे। मैं हाथ जोड़ के आप सबसे पूछता हूं, कितने मुसलमानों को हमने मार दिया, संघ ने कितने मुसलमानों को खत्म कर दिया। बंधुवर, इस देश में हमारे भाई हैं मुसलमान, 20% आज उनकी आबादी है, 2% से बढ़ के 20% हुई, वही पाकिस्तान में 20% से घट के 2% हो गई।
जी।
ये हिंदुओं को बदनाम करने की साजिश बंद कर दीजिए।
ओके, एक मिनट, एक मिनट, आप सेटिस्फाई हुए जवाब से? आपका जो सवाल था कि नहीं नहीं, हम एक मिनट आपसे आ रहे हैं।
नहीं, उनका सवाल मुझसे था।
मैं सेटिस्फाई हूँ।
हाँ,
मैं हमारे साथ हमारे साथ कोई भेदभाव नहीं हो रहा, हम रहते हैं, लेकिन राजनीति राजनीति भेदभाव पैदा कर रही है।
नहीं नहीं, जो आप, हाँ नहीं, तो इन्होंने जो बातें कही वो आपके अंदर क्या फीलिंग हुई?
इन्होंने ठीक कहा है, पात्रा जी ने ये बात ठीक कही है कि हम हिंदू हिंदू जो हैं
तो अब आपको कोई भय करने की जरूरत नहीं है ना?
नहीं है, सब ठीक है।
सब ठीक ठाक? इस बहस के बाद सब ठीक ठाक? owaisi साहब, एक मिनट, एक मिनट, owaisi साहब जवाब दीजिए, चूंकि इनके कुछ ऐसे जवाब थे जिसमें कश, एक मिनट बंधुवर, हाँ
आवाज नहीं आएगी, माइक नहीं है ना।
सुनिए, अभी यहां सवाल हुआ आर्टिकल 48 का।
जी,
आर्टिकल 48 में आस्था कहां है? आस्था नहीं है, इकोनॉमिक ग्राउंड्स पे डायरेक्टिव प्रिंसिपल बनाया गया। दूसरी बात इन्होंने आरएसएस के बारे में कही, bunch of thoughts, we the people में क्या गोल, गुरु गोलवालकर नहीं लिखा कि मुसलमान और क्रिश्चियन और कम्युनिस्ट इस मुल्क के दुश्मन हैं?
आपको मैं कई मिसालें दे सकता हूं। पंडित दीनदयाल उपाध्याय क्या कहा था कि अगर दो मुसलमान और दो हिंदू मिल जाएं तो दो मुसलमान भरोसा मत करो, पेज नंबर का हवाला दे दूं मैं। चौथी बात, आप, आपने कहा कि ये, ये बंटवारे की सियासत नहीं होनी चाहिए। देखिए, पहली जुलाई को एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो अलीगढ़ की ट्रेन में जा रहा था, बुरखा पहनकर जा रहा था, उसको लोगों ने, रेलवे पुलिस ने पूछा कि कौन है, तो उसने कहा कि मुझे डर है कि मुझे मार दिया जाएगा, इसीलिए मैं बुरखा पहनकर निकल रहा हूं। जुनैद की बात आपसे कर रहा हूं, इंसानियत कहां मर गई इस मुल्क में? जुनैद के मौत का तो गम है, मगर तकलीफ उससे ज्यादा यह है कि कोई उसको बचाने वहां पर नहीं आया, वहां पर उठाकर फेंक दिया गया उसको। और कितने दिन लगते खत-, खट्टर साहब को वहां पर जाने के लिए, ऐलान करने के लिए? क्या मुसलमान में आज डर और खौफ का माहौल किस लिए पैदा हुआ है? कोई ट्रेन में, नॉर्थ इंडिया में, यूपी में ट्रेन में जाना मुश्किल है, हर जगह पर ही है। और आप कह रहे हैं कि कई कई मिसालें दे रहे हैं। अरे भाई, आप ही की हुकूमत है, आप ही की सरकार है। अलीमुद्दीन अंसारी को लेकर अयूब पंडित आपकी सरकार है। क्या किया आपने कश्मीर में? कौन से आपने फूल खिलाए कश्मीर में? दो साल से तो आपकी सरकार है।
कश्मीर में जो lynching हुई उसको आपने
अरे आप प्ले करवाइए ना, कितने मैंने क्लियर, क्लियर नहीं।
माना ना? नहीं नहीं, हमको लगता है क्लियर होना चाहिए, क्योंकि देखिए क्या है कि मीडिया इस दौर में इतना हावी हो गया है लोगों के जहन में, हमें लगता है कि मीडिया, बंधुवर हम लोगों ने मीडिया में भी दिखलाया था, आपका जो सवाल था आगे जो बैठे हुए हैं शख्स, वो हमें नहीं दो, लेकिन एक चीज और, owaisi साहब बनारस में हेडगेवार ने खड़े होकर कहा था यह हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए, वहां से लकीर खींची थी।
देखिए आप अगर, अगर किसी नहीं नहीं मैं नहीं नहीं अब अब ऐसा नहीं नहीं अब वो सेलेक्टिव एमनीसिया तो हम कुछ नहीं कर सकते। अब आप, मैं अपनी वफादारी को बार बार नहीं कह सकता मैं वफादार हूं, वफादार।
और मुस्लिमों को लेकर भी उनके पूरे थॉट जिस रूप में सामने आए थे, ये हेडगेवार के जमाने से आ रहा है।
मैं उत्तर देता हूं, ये हिंदू राष्ट्र आपने कहा, मैं उसका उत्तर देना आवश्यक है।
हम हाँ जी, बोल दीजिए।
आप देखिए, हिंदू राष्ट्र का अर्थ ये कर्मकांड वाले साहब साहब इन्होंने पूछा, बताइए।
अरे संपित एक मिनट, एक मिनट संपित एक मिनट, मैं आपकी माफी चाहता हूं। आप मुझे, अगर आप आरएसएस के मेंबर रह चुके हैं, आपका आरएसएस का ओथ क्या है बताइए।
हो ठीक, आप आइए कल सर, मैं आपको इनवाइट करता हूं, आप ओथ
आरएसएस का ओथ बता दीजिए,
हमको लगता था
लीजिए भी, आप
आरएसएस छोड़ दीजिए,
आरएसएस का जिक्र
आप आइए,
आरएसएस का ओथ क्या है आज, आज बता दीजिए,
आपने चूंकि एक संयोग से जिक्र किया रेफरेंस में, हमें लगता है वो
मैं मैं दूंगा, मैं
मालूम हो जाएगा।
आना चाहिए लोगों के जहन पे।
दूंगा दूंगा।
जी।
ओथ क्या है आरएसएस का?
देखिए आप, मैं मैं ओथ आप सर आप आइए ना, मैं आपको शाखा में लेके आऊंगा सर, कल आप चिंता मत करिए, आप शाखा में ओथ भी दिलवाऊंगा आप आइए आइए, स्वागत है साहब।
नहीं, आप शाखा में गए? नहीं नहीं, मैं नहीं ले जा सकता, नहीं मैं, मैं, मैं नहीं जा सकता शाखा में। मैं, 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 मैं आपको इंसानियत के दायरे में लाना चाहता
साहब मैं मैं बताऊंगा, मैं शाखा में क्या करता हूं ये बताऊंगा।
हाँ जी जी, जवाब दे दीजिए, फिर हम लोग जरा सा आगे बढ़े। हाँ हाँ,
देखिए, आपने हिंदुत्व का और हिंदू राष्ट्र का विषय रखा यहां पर, यहां बोलना नहीं, नहीं आपने मुझसे पूछा, मैं मैं बता रहा हूं।
हमने नहीं रखा, आपने चूंकि 1925 से जिक्र कर दिया। हाँ
देखिए, ये मैं आपको आज यहां एलानिया तौर से बोलता हूं, ये जो लोग बैठे हैं ये भूल जाइए कि हिंदू शब्द कोई गाली है या हिंदुत्व या हिंदू राष्ट्र कोई गाली है या वो कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात नहीं, नहीं, इसको ऐसे ये ये जो परिभाषा है ना धर्मनिरपेक्षता की, उसमें ऐसे जकड़ दिया गया है मानो हिंदुत्व नहीं बोलना चाहिए।
हम्म हाँ, नहीं नहीं, गाली नहीं है बाब।
हिंदुत्व है क्या?
आप पढ़िए, हमारे गोलवलकर जी को ही पढ़िए, आप पढ़िए वीर सावरकर को पढ़िए, क्या लिखा है उसमें, आप तो सब पढ़ के आए हैं, उसमें लिखा है कि नहीं बताइए, आप पढ़िए।
नहीं, हाँ, वीर सावरकर, वीर सावरकर ने कहा, मैं वीर सावरकर ने क्या कहा था?
आप अरे कैसे बोलूंगा बताइए, ऐसे ये lynching यहां, यहां पर तो lynching मत करिए साहब, मैं सुन, क्या सुन लीजिए, सुन नहीं, lynching मैं कर रहा हूं, मेरा समय है, मैं बोल रहा हूं, आप बोलने नहीं दे रहे हैं, सुन लीजिए, मैं सुन लीजिए पहले साहब, आप, आप जज हैं, आप सुप्रीम कोर्ट है, बोल तो दीजिए, मैं अपना जेरा तो कर लूं, उसके बाद ये बोल देंगे।
नहीं नहीं सुनिए, lynching तो आप कर रहे हैं, lynching तो आप कर रहे हैं, lynching तो आप कर रहे हैं। सावर, सुनिए, सावरकर, सावरकर के हिंदुत्व के माने क्या है? पुण्य भूमि पुत्र भूमि किसकी है? पुण्य भूमि पुत्र भूमि किसकी है बताइए।
भाई हमारा खाली ये कहना है कि आप जिस, आप नहीं 10 सेकंड लगातार बोल रहे हैं, लेकिन मसला खाली ये था कि हिंदुत्व को लेकर जो आरएसएस की सोच रही है उसको आप डाइवर्ट मत कीजिए।
कैसे बोलूं, दस सेकंड तो बोल नहीं पा रहा हूं। वो मैं मेरे को सिर्फ हिंदुत्व को ही डिफाइन करके दस सेकंड में समाप्त कर देना है, मैं बिल्कुल नहीं डिवाइड कर रहा।
हाँ
हिंदुत्व के विषय में लिखा गया है, जिन पुस्तकों का जिक्र किया गया उसी में लिखा, हिंदू क्या है? सप्त सिंधु, सात नदियां, उस नदी के पार जो तरीका जीवन का है वो हिंदुत्व का जीवन है।
हाँ,
उन नदियों के, बिल्कुल पढ़िए ना, मैं अभी चैलेंज करता हूं, रेफरेंस लेके पढ़िए।
नहीं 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 देखिए, नहीं नहीं देखिए ऐसा है, नहीं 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 ये हम,
सप्त हिंदू, उसको पर्शियन में हप्त हिंदू कहा गया, हप्त हिंदू आज भी पर्शिया में हिंदी कहा जाता है वहां पे, और ये शब्द जोरास्ट्रियन में भी मौजूद है, रेफरेंस ले लीजिए। और देखिए वाजपेयी जी को, वाजपेयी जी को याद कर लूं, आज हिंदुत्व का विषय आया ना, मैं आपसे एक सवाल कविता के रूप में पढ़ लेता हूं, वाजपेयी जी को याद करते हुए। आपने हिंदुत्व के विषय में कहा, होकर स्वतंत्र मैंने कब चाहा है कर लूं सबको गुलाम, मैं तो सदा सिखाया है, मैंने तो सदा सिखाया है करना अपने मन को गुलाम। गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घर घर में नरसंहार किया।
अरे
कोई बतलाए, कोई बतलाए काबुल में जाकर कितनी मस्जिदें तोड़ी मैंने, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय किया। हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय।
जी
मुझे कोई अफसोस नहीं है, मुझे कोई, मुझे कोई गलतफहमी नहीं है, हिंदुत्व खराब नहीं है, हिंदू, हिंदू गुनहगार नहीं है, हिंदू lynching नहीं करता है, हिंदू किसी को मारने के लिए यहां नहीं आया है।
देखिए, वाजपेयी जी जब ये कविता लिख रहे थे, मेरी बात सुन लीजिए, नहीं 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 संबित जी, संबित जी, मसला संविधान का था, मसला स्टेट का था।
आप मेरे भाई हैं और ये सब हमारे भाई हैं।
आपने अटल बिहारी वाजपेयी के 50 की दशक की कविता का यहां पाठ कर दिया।
नहीं, सत्य तो सत्य ही रहता है, पचास हजार वर्षों तक सत्य रहेगा साहब।
हमारा एक सवाल है बड़ा सीधा तौर पर, सावरकर के हिंदुत्व में आरएसएस पर सीधी चोट की गई। सावरकर का हिंदुत्व ठीक है या आरएसएस का हिंदुत्व ठीक है?
देखिए, हिंदुत्व जैसे बड़ा आइडियोलॉजी ये कभी डिवीजन में नहीं देखा जा सकता।
ओके ओके ठीक है, न-, नहीं बांट सकते हैं, नहीं बांट सकते हैं, ठीक है।
आइडियोलॉजी को आप डिवाइड कर पृथक पृथक देख सकते हैं, बिल्कुल नहीं।
रहे थे आपका।
दो हज़ार तेरह में रोहिंग्यान मुसलमान बर्मा में मारे गए थे। ये आजाद मैदान में एक लाख मुसलमानों ने अमर ज्योति को तोड़ दिया था, पांच लोगों को lynching करके हत्या कर दी थी। उस समय owaisi जी कहीं नजर नहीं आ रहे थे। कहा हमारे
गलत गलत है, झूठ,
इतिहास के पन्नों को
देश का विषय नहीं है,
फिर झूठ, फिर
खंगालते
ये आइडियोलॉजी है
झूठ, फिर
हुए क्या
आपकी, ये अमर
झूठ,
मौजूदा वक्त को
जवान ज्योति को
फिर झूठ,
देखा जा सकता है?
जलाना आइडियोलॉजी है।
फिर झूठ। आने।
मौजूदा वक्त की सियासत क्या ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में रखी जा सकती है? वर्तमान माहौल के मद्देनजर क्या जब विपक्ष में थे, जो सत्ता में अब नहीं है वो विपक्ष में है, उन सियासत को टटोलते हुए आगे की लकीर खींची जा सकती है? बहुतेरे सवाल हैं और मेरे ख्याल से जनता के मन में भी सवाल हैं। टक्कर सवालों के दायरे में ही हम खत्म कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया owaisi साहब, बहुत बहुत शुक्रिया sambit patra जी, आप सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया।